गाइस क्या आपको पता है कि आज से छह महीने पहले एक न्यूज आई थी जिसके अंदर ये बताया गया था कि जो पबजी मोबाइल है उसका एक नया गेम आने वाला है PUBG new state and वो इतना ज़्यादा ओपी गेम है कि जो पबजी को भी मतलब कि भाई साहब एकदम आगे बढ़ जाएगा पबजी से भी और सारे रिकॉर्ड तोड़ देगा। और इतना ज़्यादा लोगों के बीच में हाइप था ना यार कि PUBG New State आने वाला है, PUBG New State कब आएगा और कैसा गेम होगा, मतलब बहुत ज़्यादा लोगों में इंटरेस्ट थे लोग और बहुत ज़्यादा हाइप थी लोगों में। और कुछ ही दिन पहले PUBG New State लॉन्च भी हो गया, लेकिन लॉन्च होने के बावजूद भी PUBG New State इतनी गंदी तरीके से फ्लॉप कैसे हो गया। अब मुझे पता है काफी सारे तेजस्वी लोग मुझे ये कमेंट करके बोलने वाले हैं कि PUBG New State कहाँ फेल हुआ है, प्ले स्टोर पर जाके देखो इतनी अच्छी खासी तो उसकी डाउनलोडिंग है, वो तो फ्लॉप गेम है ही नहीं, वो तो फेल नहीं हुआ है। लेकिन भाई देखो कोई भी गेम होता है ना उसकी डाउनलोडिंग से पता नहीं चलता, उसके एक्टिव यूजर से पता चलता है। और आज भी इंडिया के अंदर लोग जो है BGMI को ही पसंद कर रहे हैं, PUBG New State को आज भी बहुत कम लोग खेल रहे हैं। मतलब लोगों ने जिस दिन आया था उस दिन तो खेला, लेकिन लोगों ने अभी खेलना बंद कर दिया है। अब इसका प्रॉपर रीजन क्या है, लोगों ने पसंद क्यों नहीं किया PUBG New State को, उसी के बारे में आज की इस वाली वीडियो में हम बात करेंगे। अब इसमें भी काफी सारे तेजस्वी लोग ये बोलेंगे कि भाई गेम अच्छा नहीं है, ग्राफिक अच्छे नहीं है, बड़ा गेम है, ये वो बहुत सारे रीजन करने वाले हैं, लेकिन ये कोई प्रॉपर रीजन नहीं है। आज की इस वाली वीडियो में हम लोग प्रॉपर रीजन के ऊपर बात करने वाले हैं कि PUBG New State इतनी बड़ी कंपनी का गेम होने के बावजूद, इतने अच्छे ग्राफिक होने के बावजूद, इतने नए फीचर होने के बावजूद, इतना मतलब आगे की सोच वाला गेम जो है इतनी गंदी तरीके से इंडिया के अंदर फ्लॉप हुआ तो हुआ क्यों, उसका प्रॉपर रीजन क्या है। सो वीडियो को एंड तक देखना और अगर आपको पसंद आई है वीडियो तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब जरूर करना। आप लोग क्या लाइक नहीं करते हो यार, मुझे पता है पिछली वाली वीडियो पे भी बहुत कम लाइक आए थे और इस वाली वीडियो पे भी अगर मैं नहीं बोलता तो बहुत कम ही लाइक आते, तो प्लीज लाइक कर दो, जो भी लोग लाइक कर दिया करो, एंड जिसने भी सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब भी कर दो। चलिए गाइस let's go शुरू करते हैं आज का वीडियो। अब यहाँ पे जो है हम लोग अलग अलग पॉइंट्स के ऊपर बात करेंगे कि PUBG New State इतना अच्छा गेम होने के बावजूद भी, अच्छा नहीं मतलब इतनी बड़ी कंपनी का गेम होने के बावजूद भी फ्लॉप हुआ तो हुआ क्यों। तो पहले जो उसका रीजन था ना वो एक बहुत बड़ा रीजन था। अगर PUBG New State को इंडिया के अंदर अगर चलना था ना तो उसको BGMI से पहले आना था, ठीक है। अब आप लोगों को पता होगा कि जिस टाइम पे मतलब हमारा पबजी मोबाइल का जो ग्लोबल वर्जन था वो इंडियन गवर्नमेंट ने इंडिया के अंदर बैन कर दिया था। तो उस टाइम सारे लोगों के मन में यही क्रेज था कि भाई जल्दी से यार पबजी आ जाए, पबजी आ जाए, पबजी आ जाए। और भाई पबजी नहीं आता, उससे पहले अगर PUBG New State अगर लॉन्च हो जाता ना तो शायद तक नहीं, हंड्रेड एंड वन परसेंट मैं गारंटी के साथ बोल रहा हूं कि लोगों को दूसरा गेम अगर कोई नहीं मिलता तो लोग PUBG New State के अंदर शिफ्ट हो जाते और सारे के सारे लोग जो है PUBG New State खेलने लग जाते। लेकिन इन लोगों ने सबसे जो बड़ी है वो गलती ये कर दी कि सबसे पहले इन लोगों ने BGMI को लॉन्च किया, उसके बाद में इन लोगों ने PUBG New State को लॉन्च किया। लेकिन देखो यार, अगर कोई बंदा है जो कि दो से तीन साल से लगातार एक गेम खेलता आ रहा है ना, तो वो उस गे-, उस गेम में उसने इतने सारे पैसे लगाए हैं, इतना कुछ इसने इनकम मतलब इतने रॉयल पासेस खरीदे हैं, इतने सारे मतलब कि गन की स्किन्स वगैरह ली है, तो वो इतना ज्यादा पागल होगा नहीं कि वो कोई दूसरे गेम में शिफ्ट करेगा।
तो इसीलिए सबसे पहला रीजन इंडिया की मैं बात करूं तो सबसे पहला रीजन उसी का यही था कि भाई साहब उन्होंने प्रॉपर टाइमिंग पे गेम लॉन्च किया ही नहीं। उन्होंने पहले BGMI को लॉन्च किया, BGMI लॉन्च होते ही सारे लोगों ने अपने आईडी को ट्रांसफर किया, BGMI वो खेलने लग गए और इसी के दौरान जो है PUBG NEW STATE बहुत ही गंदी तरीके से फ्लॉप हो गया, क्योंकि कोई भी बंदा ये नहीं चाहेगा कि वो अपना रियल अकाउंट छोड़ के एक नया अकाउंट बनाए और उसके अंदर नए गेम के अंदर सब कुछ ना खेलना वापस से स्टार्ट करे, ऐसा कोई नहीं चाहता, ठीक है। तो पहला रीजन तो था ये। अब जो दूसरा जो रीजन है जो कि PUBG NEW STATE का सबसे बड़ा फ्लॉप गेम बनने का, वो ये है कि भाई साहब जैसे ही PUBG NEW STATE लॉन्च हुआ ना, उसके सर्वर में इतने ज़्यादा प्रॉब्लम आ गए तो काफ़ी सारे लोग तो गेम में जा ही नहीं पा रहे थे, काफ़ी सारे लोग डाउनलोड कर रहे थे तो भाई साहब वो गेम में जाने के बाद में अटक जा रहे थे, इतने सारे ग्लिचेस आ गए, इतने सारे बग्स आ गए, क्योंकि जैसे ही गेम लॉन्च हुआ तभी वो फ्लॉप नहीं हुआ था, ठीक है। मतलब जैसे ही PUBG NEW STATE आया था उसी टाइम सारे लोगों ने उसको डाउनलोड करना स्टार्ट किया, सारे लोगों ने उसको डाउनलोड करना स्टार्ट किया, तो इसके सर्वर ही क्रैश हो गए, सर्वर पर इतना ज़्यादा लोड पड़ गया क्योंकि बहुत ज़्यादा लोगों को प्रॉब्लम आई। तो फर्स्ट इंप्रेशन जो होता है ना वो अच्छा मिलना चाहिए, जो कि लोगों को मिला ही नहीं, तो लोगों को लगा यार ये क्या गेम है। और देखो कोई भी नई चीज़ होती है ना तो शुरुआत में लोगों को कभी भी पसंद नहीं आती, ये मैं खुद जानता हूँ और आप लोग भी जानते हो, आदत लगानी पड़ती है। एंड लोगों को पहली बार ही मज़ा नहीं आया, इतना ज़्यादा लैगिंग वगैरह हुआ तो लोगों ने पहले से अनइंस्टॉल कर दिया, लोगों ने खेलना बंद ही कर दिया, ठीक है। तो दूसरा जो रीज़न था वो अलग था, ये वाला था, ठीक है। अब जो तीसरा रीज़न है ना, जो PUBG NEW STATE का सबसे बड़ा फ्लॉप गेम बनने का, फेल होने का, वो भाई साहब बहुत ही बड़ा है एंड उसको मैंने खुद ने एक्सपीरियंस किया है, ठीक है। वो जो रीज़न है वो ये है कि भाई साहब गेम का पूरा अलग होना। अब जो हमारा BGMI है वो देखो एक अच्छा है, मतलब BGMI के अंदर क्या होता है कि जब भी हम लोग सैनॉक मैप खेल लें या फिर हम एरेंगल मैप खेल लें तो क्या होता है पूरे में धूप निकली हुई रहती है, खुला खुला दिखता है, अच्छा दिखता है, ठीक है, मतलब मजा आता है, ऐसा लगता है कि रियल लाइफ की दुनिया के अंदर हम लोग चल रहे हैं। और ये जो PUBG जो न्यू स्टेट है उसको अगर आप लोग खेलोगे तो थोड़ा डार्केस्ट टाइप सा थोड़ा सा सीन है और घास वगैरह भी थोड़ा अलग टाइप की है और बहुत सारी चीज़ें अलग टाइप की है। मतलब जो PUBG जो न्यू स्टेट है उसको 2050 की लाइफ बताई गई है और जो पब जो BGMI है, PUBG मोबाइल है, उसको हमारे रियल लाइफ बताई गई है, ठीक है। तो इसमें दरअसल क्या हो रहा है कि लोगों में कंफ्यूजन हो रहा है, लोगों को मतलब वो जो आंखों पे जो जो चीज़ दिख रही दिख दिखती है ना, मतलब दो तीन सालों से जो एक्सपीरियंस कर रहे हैं ना, वो वहां पे उनको नहीं दिख रही, वो अलग दिख रहा है। अब यार अगर लोगों को BGMI मतलब लोगों को अगर PUBG NEW STATE अगर खेलना ही होता तो उससे अच्छा लोग जो है वो कॉल ऑफ ड्यूटी खेल लेते, जो कि भाई PUBG से भी बहुत पहले आ गया था, ठीक है। मैं अगर बात करूं तो कॉल ऑफ ड्यूटी और PUBG NEW STATE में कुछ भी डिफरेंस नहीं है भाई, सारा सब कुछ सेम ही है, सब कुछ सेम है भाई, कोई ज्यादा अलग नहीं है, सब कुछ भाई ग्राफिक भी बिल्कुल सेम है, उसकी गन्स भी सेम है, गाड़ियां सेम है, हेलीकॉप्टर सेम है, सारे सब कुछ जो सिस्टम है वो सेम ही है। तो यही रीजन है यार सबसे बड़ा कि भाई साहब गेम इतना ज्यादा अलग बना दिया कि PUBG से तो भाई सिमिलर जो था ही नहीं, ठीक है। ना ही गन की डिजाइन सेम थी और ना ही मैप सेम था, ना ही उसकी लोकेशन सेम थी और कुछ भी सेम नहीं था। और इसीलिए जो है सबसे बड़ा फ्लॉप का रीजन ये यही था कि भाई साहब गेम को थोड़ा बहुत तो सेम बनाना था, इन्होंने पूरा का पूरा गेम ही अलग बना दिया। इससे अच्छा लोग कॉल ऑफ ड्यूटी खेल रहे थे क्योंकि वो भी तो अलग ही है भाई। तो ये था तीसरा रीजन जो कि भाई साहब सबसे बड़ा था इसके फेल होने का।
जो फोर्थ नंबर का जो रीजन है ना, वो ये है भाई साहब कि स्टाइल चेंज करना। अब देखो, अगर आप लोग पबजी या फिर BGMI के अंदर खेलोगे तो उस टाइम पे जब आप लोग जंप करते हो या फिर आप लोग भागते हो तो उसका जो एनिमेशन है ना, वो पूरी तरीके से एक रियल लाइफ के प्लेयर जैसा है, मतलब काफी अच्छा है, ठीक है। लेकिन जो हमारा पबजी जो न्यू स्टेट है उसके अंदर अगर आप लोगों का प्लेयर भागेगा तो भाई साहब उसका जो एनिमेशन है ना, वो पूरा उस टाइप से है, मतलब तुम कह सकते हो कॉल ऑफ ड्यूटी या फिर फ्री फायर उसकी तरह है पूरा, ठीक है। तो लोगों को ये भी चीज़ पसंद नहीं आई कि मेरा कैरेक्टर किस तरीके से भाग रहा है, क्योंकि भागने का जो स्टाइल है वो पबजी से या फिर BGMI से जितना अच्छा किसी गेम का नहीं है, क्योंकि ये बिल्कुल रियल लगता है। और इन्होंने जो है वो सिस्टम ही पूरा चेंज कर दिया। तो ये मुझे जहाँ तक लगता है ये फ्लॉप होने का एक बहुत ही बड़ा रीजन है, ठीक है। अगला जो रीजन है वो सबसे बड़ा है और वो है यूट्यूबर का इंटरेस्ट नहीं होना। अब इसको हम लोग ये भी कह सकते हैं क्योंकि यूट्यूबर तभी इंटरेस्ट दिखाएगा। मैं भी एक यूट्यूबर हूँ, मैं PUBG NEW STATE के या फिर PUBG NEW STATE के फैक्ट की वीडियोस क्यों नहीं डालता, क्योंकि मुझे पता है भाई साहब अगर मैं PUBG NEW STATE के वीडियो डालूंगा तो लोग पसंद नहीं करेंगे, क्योंकि जो लोग खेलेंगे वही तो मैं खेलूंगा ना। तो सिंपल सी बात यह है कि बड़े यूट्यूबर्स ने इसमें ज़्यादा मतलब इंटरेस्ट दिखाया ही नहीं। जब नया नया गेम आया था तो एक दो लाइव स्ट्रीम लोगों ने कर ली, लेकिन उसके बाद में सब लोग वापस से BGMI में लग गए और PUBG NEW STATE को पूरी तरीके से इग्नोर मार दिया। तो ये था सबसे बड़ा रीजन, क्योंकि जब ऑडियंस यूट्यूबर्स को देखेगी तभी तो खेलेगी, अगर यूट्यूबर्स को नहीं देखेगी तो वो सोचेंगे गेम ही अच्छा नहीं है, BGMI खेलो यार, क्या न्यू स्टेट क्या न्यू स्टेट। तो ये थे गाइस कुछ रीजन जो कि PUBG NEW STATE के सबसे बड़े फ्लॉप और फेल होने के रीजन थे। मैं ये नहीं बोलता कि फ्लॉप हो गया, धीरे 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 काफी सारे लोग उसको खेलेंगे, काफी सारे लोग उसमें शिफ्ट हो जाएंगे, लेकिन जितना ये गेम सक्सेसफुल होना चाहिए था, जितना ये गेम की हाइप बनी थी, उस हिसाब से इस गेम को बहुत ही ज्यादा ग्रो करना चाहिए इंडिया में, जो कि इसने नहीं किया। बाकी आपका क्या ओपिनियन है मुझे कमेंट करके जरूर बताना। और काफी सारे लोगों के कमेंट आए थे तो मैंने आपकी डिमांड पे ये वीडियो बनाया है, तो आप ही को अब लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है, शेयर करना है। मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care and bye bye guys.